हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G42 Android मोबाइल फोन में आप Lock Screen Notification Setting को आप जो है कैसे Enable कर सकते हैं और यह Setting जो है Enable करने के बाद काम कैसे करेगी आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकरी देने वाला हूँ तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको जो अपने सब्सक्राइब करने के लिए आपको इसे पहले ओप्शन पर टिकमाक लगा लेना है अब आपको लॉक्स्क्रीन के निचे लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा इस तरीके से आपकी यह लॉक्स्क्रीन नोटिविकेशन सेटिंग आपकी इनेबल हो जाती है अब यह इनेबल होने के बाद जो है किस तरीके से काम करती है मैं आपको यह बता देता हूँ तो जब भी आपका वैलपोन जो है लॉक्स्क्रीन मोड पर होगा तो आपको जो है lock screen पर यहां पर यह आप देख सकते हैं, lock screen पर ही आपको notification आपको दिखाई देंगे, किसी भी application को notification आएगा, तो आपको यहां पर जो है, lock screen पर दिखाई देगा, ठीक है, तो यह setting जो है, enable करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है, आपके Motorola G42 Android mobile phone में, अब मैं आपको इस setting क पर आपको search setting का यह option दिखाई देगा, इसे आपको select करना है, यहां पर आपको search बार में type करना है, lock screen display, lock screen display आपको यह पर type कर देना है, तो नीचे की साइड में यह option शो हो जाएगा, lock screen display का, इसे आपको tap करना है, तो इससे होगा क्या कि आपको mobile phone आपको direct इस setting page में लेकर आ